अभी अभी थोड़ी देर पहले हमारे पीएस श्रीमान संजय शुक्ला जी ने अपनी विस्तार से बात कही और बदलते दौर में Madhya Pradesh कहाँ से कहाँ और कैसे पहुँच रहा है, इसके कुछ छोटे से उदाहरण दे करके बताना चाहा। मंच पर ही विराजमान doctor Navneet Kothari ji, secretary MSME, Anshul Pandey ji, B Sairam ji, Ajit Kumar Saxena ji, Indra Dev Narayan ji, Dev Dipendra Singh ji, Anurag Chaudhary ji, ये हमारे भारत सरकार सहित Madhya Pradesh सरकार के विभिन्न अधिकारी यहाँ विराजमान हैं और देश के कोने-कोने से आप सब भी आए, आपका पुनः स्वागत करता हूँ, अभिनंदन करता हूँ, आपको बधाई देता हूँ। हमारे आज के इस माइनिंग कॉन्क्लेव में आपके लिए जानकारी के लिए बता दूं कि सभ्यता, संस्कार, संपदा और संसाधनों से परमात्मा ने सभी राज्यों में जो कुछ दिया है, मुझे लगता है कि Madhya Pradesh को थोड़ा ज़्यादा मिला, ये हमारा सौभाग्य है और Madhya Pradesh का गौरव है। ये रत्नगर्भा वसुंधरा जब सौरमंडल की रचना हो रही होगी, उस सौरमंडल की रचना में जब पृथ्वी का अवतरण हुआ है तो कई सारी विशेषताओं को लिए हुए ये हमारी धरती माता इस सौरमंडल का एक महत्वपूर्ण ग्रह बन करके सबके बीच आई है। और जैसा कि हमारी अपनी संस्कृति की विशेषता है, और संस्कृति हमको अपनी कुछ और आगे ले जाती है। ऋषि मुनियों ने अपने जीवन के निष्कर्ष से निकाल करके कई सारी बातों को इनने हमसे अपने जीवन से ग्रहों की रचनाओं को जोड़ करके भी बताया है और अनुशासन का भी पाठ पढ़ाया है, सबकी आयु भी निश्चित बताई है। और आज नहीं तो कल इस क्रम से कोई बाहर नहीं जाएगा। हमारे अपने जीवन में जिस प्रकार से हम परमात्मा की एक कृपा से एक अपनी उम्र लेकर आते हैं, ना हम इसमें कोई क्षण भर घटा सकते ना बढ़ा सकते। एक निश्चित क्रम में आपका जन्म होता है, जन्म पे आपका कोई बंधन नहीं है। और जैसे ही आपका जन्म का समय पूरा होगा, आपके उस सारे प्रयत्न करने के बाद में भी आप कुछ भी कर लो, उसके बाद आपको अपने इस संसार लीला से विदा लेना ही लेना है। लेकिन आने और जाने के क्रम में कुछ कॉमन चीज़ें बताई है, उस कॉमन चीज़ों में हमको एहसास भी है। इसलिए कई दुनिया के देशों से हमारे देश की कई मतभिन्नता भी है, भाव के आधार पर। हमारे यहाँ कहा गया यत पिंडे तत् ब्रह्मांडे, हमको अगर इस ब्रह्मांड को समझना है तो अपने इस शरीर की रचना को समझ लोगे तो ब्रह्मांड समझ में आ जाएगा। दोनों में कोई अंतर नहीं है, ये हमारी संस्कृति हमको बताती है और उसी में हमारे अपने काम करने के तरीके में भी वो बात आई जाती है। हमारी अपनी रत्नगर्भा इस पृथ्वी माता को हमने माता संस्कृति से जोड़ा है, क्योंकि हमारे यहाँ मातृ सत्ता को प्राधान्यता दी है और मातृ संस्था को प्राधान्यता देने में हम अपने इस कुटुंब परिवार को तो विश्व की पूरी कुटुंब की कामना करते हैं, लेकिन ग्रहों में सारे ग्रहों को हमने पितृतुल्य माना है, लेकिन मातृतुल्य अगर किसी को माना तो इस वसुंधरा को माना है, जिसके हम पुत्र हैं, जिसका आनंद हम सबको। और उसी नाते से हमने उसको धीरे धीरे वसुधा को नहीं, हमने अपने दो सौ से ज्यादा देशों में भी अपने आप को भी, अपने देश को भी मातृ संस्था से जोड़ा है। इसलिए मातृ सत्ता के आधार पर हमने दुनिया के सारे देश वो अपने आप को पितृ सत्ता से जोड़ते हैं। तो वो कोई अमेरिका माता नहीं बोलता, इंग्लैंड माता नहीं बोलता, एकमात्र देश है जो भारत माता की जो बोलता। हमें इस बात का गर्व है, क्योंकि जैसे हम मातृ सत्ता से जुड़ते हैं तो हम मातृ की एक माता की कल्पना करें, कामना करें, बच्चे के जन्म से लेकर के उसके अपने अपनी जिंदगी की महत्वपूर्ण यात्रा मुकाम तक सारे लोगों की पूर्ति हो सकती है। लेकिन हमारे यहाँ पर अपने संस्कृति में बताया गया कि जीते जी अगर आपने देवता नहीं देखे हो, हमने माताओं को अपने पिता को देव सत्ता के नाते से सीधे सीधे स्वीकार किया है। ये हमारे संस्कृति ने हमको सिखाया। इसी नाते से हम अपने मातृदेवो भव पितृदेवो भव उनको देवता के बराबर मानते हैं। और केवल मानते नहीं है, ये हमने एहसास भी किया। जैसे हमारी रचना, हमारी रक्त धमनियां हमारे शरीर से अपने रक्त का प्रवाह करते हुए जीवन देती है, उसी प्रकार से हमारी इस वसुंधरा के अंदर बहने वाली नदियां हमारे उस रक्त प्रवाह की समान इस रत्नगर्भा पृथ्वी के जीवंत होने के प्रमाण देती है। और इसीलिए ये बाद में नोबेल पुरस्कार मिला होगा जिनने अलग अलग प्रकार से प्राण ढूंढने का प्रयास किया। तो हमारी अपनी पृथ्वी के अंदर भी प्राण है, वनस्पति में भी प्राण है। ये आधुनिक साइंस की दृष्टि से ये अब लोगों को मालूम पड़ रहा है और वो उसको पुरस्कार देते हैं, लेकिन हम तो अपने आप को धन्य मानते हैं कि हम अपनी रत्नगर्भा से भी अगर लेने की कल्पना करते हैं तो हम इसका दोहन नहीं करते हैं, इसका शोषण नहीं करते हैं, दोहन करते हैं। और दोहन और शोषण में जमीन आसमान का अंतर है। दोहन का अर्थ ही है कि हम अपने लिए पा तो जरूर रहे हैं, लेकिन पाते पाते हमारे बीच में देने वाले की कृपा भी है और हमारा उदात्त भाव हम श्रद्धा से ग्रहण कर रहे हैं। इसलिए हमारे यहाँ पर हर एक जगह पर अपने जीवन में कदम कदम पर दोहन और शोषण के प्रतिकार करते हुए इस बीच का अंतर समझते हुए हमने इसमें शोषण के बजाय दोहन को जोड़कर देखा और दोहन को जोड़ने में हमारे जो कुछ हमारा है वो परमात्मा की कृपा से है, ईश्वर की लीला से है, इसलिए उस पे हमारा अधिकार है, हमारे देश का भी अधिकार है। लेकिन देश को भी हमने छोटा नहीं माना, इसलिए वसुधा के माध्यम से पूरी दुनिया को अपन ने माना है। तो यहाँ जो मिला इसमें विश्व का भी अंश है और जो विश्व के अंदर जो कुछ चाहिए या लेना देना है, इसको परस्पर हमारी अपनी उसी भाव को लें जिसको मैंने शब्दों में अलग-अलग प्रकार से व्यक्त किया है। इसलिए हमारी यहाँ की संपदा को देखने में, लेने में, देने में मूल भाव का अंतर है। इसलिए मुझे इस बात की प्रसन्नता है कि अगर हमने खनिज संपदा की अगर बात कही है तो परमात्मा ने भी कृपा कैसी करी। वैसे तो देश पे कृपा करी, दुनिया के कई देश ऐसे, लेकिन वो छह ऋतुओं के लिए तरसते हैं, तीन मौसम के लिए तरसते हैं। उनके यहाँ केवल गर्मी और बरसात के अलावा कुछ होता नहीं, लेकिन हमारे देश के अंदर सब कुछ उपलब्ध है। लेकिन ये उपलब्ध होने में सबसे बड़ा अगर योगदान है तो हमारे अपने देश का भी है और इस वसुधा का भी है, जिसकी विशेष कृपा से भारत की भौगोलिक रचना इस प्रकार से बनी। और उस रचनाओं के आधार पर देश के अंदर भी देखो तो लंबा हो जाएगा विषय। मुझे भी आपसे विनम्रता से क्षमा भी मांगना है कि मेरे पास कल से आज तक का समय था, लेकिन मैं कल उपस्थित नहीं हो पाया। मैं आज ही समय मिला क्योंकि मैं कल से एक हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री के नेतृत्व में कुछ अलग ही चमत्कार होते रहते हैं। जो हमने चार जून को रिजल्ट पाया था भारत सरकार के विजय का, वो हरियाणा ने और परचम लहराया, उसका आनंद हमारे सबके सामने था। जब हरियाणा की प्रचंड जीत के बाद कल शपथ विधि के समय और विधायक दल के चयन में मुझे उपस्थित रहना था माननीय अमित जी के साथ, और उसका एहसास हम सबको है कि बदलते दौर में हमारे लिए ये स्वामी विवेकानंद ने जो सौ साल पहले कहा था कि इक्कीस शताब्दी भारत की होगी, उसके लक्षण भी दिखाई दे रहे हैं। दुर्भाग्य से कुछ बातों को मैं दोहराना नहीं चाहूंगा, अन्यथा आपको सबको ध्यान में आएगा। दो हज़ार चौदह के पहले हम अपने देश के बारे में, देश की संपदा के बारे में, देश की आर्थिक स्थिति के बारे में कहाँ हम कल्पना करते थे कि भारत नीचे से पांचवें हिस्सों में आ रहा है, और कहाँ पलट के देखो तो दस साल के अंदर भारत ऊपर से पांचवें स्तर में आ रहा है। यह है मोदी जी का भारत और मोदी जी का विजन। कदम कदम पर हर साल होने वाले मंत्रिमंडल के, भारत सरकार के एक ऐसे प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह थे जिनका अपना शैक्षणिक, उनकी अपनी उन्नति, बाकी चीजों का अनुभव कितने प्रकार का उनका सब प्रकार की चीजों में था। गवर्नर रहे, वित्त मंत्री रहे, प्रधानमंत्री दो दो बार रहे, सबको लेके चलने वाले बड़े विनम्र। लेकिन मंत्रिमंडल के अंदर कभी कोयला घोटाला हो रहा, कभी स्पेक्ट्रम घोटाला हो रहा, मंत्रिमंडल के ऊपर भी जिनका नियंत्रण नहीं, ऐसे मौन रहने से क्या फायदा। आज करके देखे, ये है भारत सरकार और ये नरेंद्र मोदी का शासन करने का तरीका।
भारत की प्रगति को आगे बढ़ाने में तो कितने कितने प्रकार से कीर्तिमान बना रहे हैं, लेकिन पारदर्शिता में भी उतना ही ध्यान रख रहे हैं, शुचिता में भी उतना ही ध्यान रख रहे हैं, देश को आगे बढ़ाने में भी उतना ही ध्यान दे रहे हैं। ये हमारी एक एक नीतियों को लेकर के, मैं अभी हाल ये बैठे बैठे जब बैठा आया था तो मेरा एक ध्यान गया, शायद आप लोगों का भी ध्यान गया होगा, ये यहाँ से वहां तक जितने अधिकारी बैठे हैं सबके यहाँ पे सफेद फूल रखे, मेरे पास पीले फूल रखे और हमारे पीएस के पास पीले भी रखे और लाल भी रख दिए। मैं इसका कारण ढूंढ रहा था कि ये कारण क्या हो सकता है, तो मुझे पुरानी फिल्म का गाना याद आ गया, पानी रे पानी तेरा रंग कैसा जिसमें मिला उसके जैसा। <laughs> तो सरकार तो हमेशा रहेगी, ये उसका प्रतीक है। सरकार चलाने वाला कैसा है ये उसका भी प्रतीक है। मुझे इस बात की प्रसन्नता है कि यशस्वी प्रधानमंत्री के नेतृत्व में मैकेनिज्म तो वो का वही, अधिकारी भी वही है, लेकिन अधिकारी को छूट दे कि अगर पारदर्शिता की नीति बनाना है, अगर खदान की नीलामी बनाना है, नीलामी की कोई पॉलिसी बनाना है, तो मुझे इस बात का गर्व है इतनी साफ सुथरी पॉलिसी बनी कि 10 साल के बाद 11वां साल चालू हो गया, एक भी कोई घोटाला घटाला कुछ लफड़ा झंझटबाजी अपने भारत सरकार के माध्यम से नहीं आया। और ग्रोथ कैसी हो रही, प्रगति कैसी हो रही, किस किस प्रकार से हो रही, कभी कल्पना कर सकते हैं क्या? यह आज बदलते दौर में मुझे तो भगवान राम के चरण देकर आनंद आ गया कि हमारे यहाँ का अपना पत्थर अयोध्या में भगवान राम के मंदिर पे पहुंच रहा है। यह हमारा अपना Madhya Pradesh का गौरव और गर्व है। लेकिन संभव हुआ यशस्वी प्रधानमंत्री के कारण से। ग्रेनाइट का बताया, अभी जो मुझे बताया कि ये जो वहां कर्नाटक में आमतौर पर हम ये सब चीजें खदान के मामले में आंध्र, कर्नाटक, तमिलनाडु पे ही देखते थे, लेकिन हमारा अपना यहाँ की पत्थर की कृति, यहाँ की अपनी माइनिंग से निकली हुई कृति और उसकी गुणवत्ता कितनी उच्च कोटि की अभी अपन यहाँ देख करके आ रहे हैं। और वो नहीं कितने प्रकार से अलग अलग प्रकार से आप सब ने भी अभी मुझे इस बात की प्रसन्नता कि भारत सरकार ने हमको नंबर वन का पुरस्कार दिया माइनिंग नीलामी को लेकर, तो वो केवल भारत सरकार की उस पॉलिसी को धन्यवाद देते, अन्यथा ईमानदारी से कहो मैं तो माइनिंग मिनिस्टर था, मैंने कहा ये झंझट है, मेरे पास एक मंत्रालय खाली रखा है, तो हमने सारे मंत्रालय में काम करता था, मुझे लगता कि ये जरा माइनिंग बड़ा संकट वाला विभाग है, इस पे साइन करो तो सोच समझ के करना पड़ता है। लेकिन मुझे इस बात की प्रसन्नता है माननीय प्रधानमंत्री के नेतृत्व में साफ सुथरी पॉलिसियों के आधार पर सारे देश के सभी सरकारें, राज्य सरकारें अपनी गति से आगे बढ़ रही, जिसमें राफेल की गति भी कम पड़ रही, इतनी तेजी से हम चल रहे हैं। मुझे इस बात की प्रसन्नता है आज आप जिस प्रकार से बड़ी संख्या में यहाँ आप उपस्थित हुए और कितने प्रकार से मैं इसका अगर कोई हिसाब लगाऊं तो ध्यान में आता है। हमारे यहाँ तो अब हर महीने इन्वेस्टर सबमिट कर रहे हैं। Madhya Pradesh आज यशस्वी प्रधानमंत्री के नेतृत्व में अपनी जेट की गति से भी आगे तेजी से जा रहा है।